सो गाइस, अगर आप लोग सैमसंग के डिवाइस यूज़ कर रहे हैं और अगर आपको कुछ इस टाइप का देखने को मिलता है जिसमें लिखा रहता है Emergency Calls Only, तो कैसे आप लोग इसे फिक्स करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो Emergency Calls Only, तो सिंपल आपको एक बार अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है। काफ़ी चांस है कि यह प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी, या फिर अगर यह प्रॉब्लम ठीक नहीं होती तो सेकंड आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करना है, जनरल मैनेजमेंट पे क्लिक करना है, रीसेट पे क्लिक करना है और एक बार अपने फ़ोन के जो नेटवर्क का सेटिंग्स होती है उसे रीसेट कर देना है। जैसे ही आप लोग अपने फ़ोन में जो नेटवर्क का सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करेंगे, then आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। नेटवर्क का सेटिंग्स को रीसेट करने से आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होता, आपको निश्चिंत रहना है। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.